यह रेस सिंदगी की रेस है किसी की सिंदगी लेके गतम होगी दो चोडी चोल तोनो बार हिंदी में लिखे गया कौन डायक्ट करेगा रेस फोर क्या होगा इस फिल्म का बचेट कितने घंटो जिम में पसीना बहाते हैं सल्मान खान रेस फिल्म सीरीज बॉली हुट की एक बेहदी पॉपुलर फिल्म सीरीज है रेस टू साल 2013 में रिलीज हुई जिसमें मुख्य भूमिका में साफ अली कान, जॉन अब्राहिम, दिपिका पादुकोर्ण, अनील कपूर, जाकनिल फ्रनांडेस के साथ और भी कई बहतरीन कलकार शामिल थे रेस और रेस टू, ये दोनों फिल्म में अबास मस्तान द्वारा डारेक्ट की गई थी और सीरेज एहमद ने इन दोनों फिल्मों का स्क्रीन प्लेर लिखा था ये दोनों फिल्में दर्शकों को बेहत पसंद आई थी और इन दोनों फिल्मों को अच्छी रेटिंग्स भी मिली वही ने इस थ्री फिल्म 2018 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म को डारेक्ट जाने माने कॉरिट ड्राफ रेमो डिसूजा ने किया था और इस फिल्म का स्क्रीन पे रेज फ्रेंचाइजी की बाकी फिल्मों की तरह सीरच एहमद ने ही लिकिया था इस फिल्म में लीज जोल में दबंग खान यानि की सलमान खान, श्रिलंकन ब्यूटी जैकलीन फ्रिनांजिस, डेजी शा, अनिल कपूर और सकीत सलीम ने भी काम किया था अगर बात करें रेज 4 की तो इस फिल्म को इस बारेमो डिसूजा डारेक्ट नहीं करेंगे इस फिल्म को रेज की पहली फ्रेंचाइज की तरह अबास मस्तान ही डारेक्ट करेंगे अब अगर फिल्म एक्शन से भरपूर है तो इसके लिए फिल्म के एक्टर्स की फिटनेस और फिजीक भी शांदाल होनी चाहिए और हमारे भाईजन सल्मान खान फिटनेस में किसी से कम है क्या हम सभी के प्यारे दबंग खान कितने बिजी रहते हैं ये तो हम सभी जानते हैं लेकिन अपने बिजी स्केजूर के बाद भी सल्मान खान हर दिन करीम एक घंटा जिम जरूर जाते हैं जिससे उनके fitness एकदम बरकरार रहती है सलमान खान अपने काम को ध्यान में रखते हुए अपने काम से free होकर अपने trainer के साथ जिम में पसीना जरूर बहाते हैं So guys, आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अपने अगले वीडियो में और हाँ friends, please don't forget to subscribe our channel वरना आपको कुछ हटके सुनने को कैसे मिलेगा और इसी की साथ मैं सुम्भी का लेती हूँ आपसे इजाज़त टाटा बाई, टेक्यू